अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Hafsa's kitchen. मैं हूं chef hafsa और आज मैं आप लोगों के लिए jelly custard की एक बहुत ही यूनिक रेसिपी लेके आई हूं। आज हम बहुत ही मेस्मराइजिंग सा dessert बना के तैयार करेंगे, बहुत ही डिलीशियस बनेगा। तो आइए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे मिल्क हाफ कप। इसमें हम ऐड कर लेंगे vanilla custard powder three tablespoon. इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम एक बर्तन ले लेंगे, इसमें ऐड कर लेंगे मिल्क यानी कि दूध दो कप। साथ ही इसमें ऐड कर लेंगे चीनी यानी कि शुगर वन फोर्थ कप। आप अपने टेस्ट के मुताबिक, अपने जायके के मुताबिक भी इसको ऐड कर सकते हैं, क्योंकि किसी को कम चीनी पसंद होती है, किसी को ज़्यादा। अब हम चीनी को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें उबाल आने देंगे। जैसे ही दूध में उबाल आएगा हम इसका फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसमें custard का मिक्सचर ऐड कर लेंगे और इसको इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई लम्स ना बने। इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हम एक दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो जी मैंने इसको दो मिनट के लिए पका लिया है। custard अच्छे से पक चुका है, इसको हम ले लेंगे। अब हम एक बोल ले लेंगे, इस पर एक छन्ना रखेंगे और इसमें custard का मिक्सचर ऐड कर लेंगे, क्योंकि लम्स जो हैं वो थोड़े थोड़े बन सकते हैं, हमें बिल्कुल भी लम्स नहीं चाहिए। अच्छे से इसको छान लेंगे ताकि custard स्मूथ हो जाए। अब आज जो मैं jelly custard बना रही हूँ उसमें मैं सिक्स फ्लेवर्स की jellies ऐड करूँगी, strawberry, pineapple, orange, banana, blackcurrant and blueberry. अब हम इसको एक प्लास्टिक फॉइल की मदद से कवर कर लेंगे। जब एक मरतबा custard रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तो हम इसको फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए, ताकि custard जो है वो चिल हो जाए, ठंडा हो जाए। अच्छा, तो हमारा custard अच्छे से चिल हो चुका है। अब हम एक विस्क ले लेंगे और विस्क की मदद से इसको बहुत ही अच्छे से इस तरह से फेंट लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए। अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो आप इसमें थोड़ा सा मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। हमें इसको एक स्मूथ कंसिस्टेंसी की तरह बनाना है। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया है और ये एकदम स्मूथ हो चुका है। इसको हम ले लेंगे और इसको एक पाइपिंग बैग में डाल देंगे।
अब हम एक बोल में प्लेन केक ले लेंगे और उसको इस तरह से क्रम्स बना लेंगे। अगर आप ये केक घर में बनाना चाहते हैं तो मैं उसकी रेसिपी जो है वो आई बटन में डाल दूँगी, आप वहाँ से देख के बहुत ही आसानी के साथ इसको अपने घर में बना के तैयार कर सकते हैं। अब हम एक dessert बोल ले लेंगे। आप यहाँ पे कोई ट्रांसपेरेंट ग्लास dessert बोल इस्तेमाल करेंगे तो आपको साइडों से तमाम लेयर्स दिखेंगी, बहुत अच्छा लगेगा। अब हम इसमें सबसे पहले blackcurrant jelly डाल देंगे। यहाँ पे मैं बेसिकली रेनबो के सीक्वेंस को फॉलो कर रही हूँ। इसके लिए मैंने सबसे पहले, अ, पर्पल कलर जो है वो ऐड किया है। आप यहाँ पे कोई से भी कलर की jelly इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने सीक्वेंस के मुताबिक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मैंने jelly कैसे बनाई मैं आपको अभी दिखा दूँगी। इसके ऊपर हम अच्छे से केक के क्रम्स इस तरह से डाल देंगे। अब हम इसके ऊपर सबसे पहली लेयर लगा लेंगे custard की, अच्छे से इस तरह से साइडों पे पहले और फिर दरमियान में। फिर हम एक ऑफ साइड स्पैचुला की मदद से इसको स्मूथ कर लेंगे। अब देखिए jelly बनाने के लिए हम 125 ग्राम्स हॉट बॉइलिंग वाटर ले लेंगे, यानी कि हाफ कप बिल्कुल गर्म पानी, उबलता हुआ पानी लेना है आपको। और इसमें हम ऐड कर लेंगे 40 ग्राम्स jelly powder. आप यहाँ पे कोई सी भी फ्लेवर की jelly इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं सेकेंड लेयर जो jelly की डालूंगी वो होगी blueberry. अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे तब तक जब तक तमाम शुगर जो है वो इसमें मिक्स ना हो जाए। अब हम custard की लेयर के ऊपर इस तरह से jelly की लेयर जो है वो डाल देंगे। अच्छे से देखें एक स्पून की मदद से इस तरह से। ये बिल्कुल गर्म है अभी, लेकिन ये इसके ऊपर अच्छे से सेट हो जाएगा। इसके ऊपर हम custard की लेयर लगा लेंगे अच्छे से और इसको प्लेन कर लेंगे। अब हम custard के ऊपर थर्ड jelly लेयर लगाएंगे, banana jelly. इसको इस तरह अच्छे से हम फैला देंगे, स्प्रेड कर देंगे। Jelly की जो लेयर है वो एक दो मिनट में सेट हो जाएगी। फिर हम इसके ऊपर वापस से custard की लेयर लगा लेंगे।
अच्छे से custard की लेयर लगाने के बाद हम इसके ऊपर लगा लेंगे pineapple jelly और इसको अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लेंगे। jelly सिंपल मैं इसी तरह से बना रही हूँ कि half cup hot boiling water और उसमें 40 ग्राम्स jelly powder. अच्छे से जब pineapple jelly सेट हो जाएगी तो हम इसके ऊपर custard की लेयर लगा लेंगे। jelly एक दो मिनट में सेट हो जाएगी। मैं इसको यहीं पे रखी हुई हूँ, यानी कि मैं इसको फ्रिज में नहीं रख रही कि jelly सेट हो, ठंडी हो, यहीं पे जो है वो सेट हो जाएगी क्योंकि बहुत ही पतली सी लेयर है jelly की। अच्छे से custard की लेयर लगाने के बाद हम इसके ऊपर orange jelly डाल देंगे। अब orange jelly जब सेट हो जाएगी अच्छे से तो हम इसके ऊपर व्हिप्ड क्रीम से इस तरह से फ्लावर्स बना लेंगे। कल की ही वीडियो में मैंने आप लोगों को व्हिप्ड क्रीम के एक नोज़ल से टेन डिज़ाइंस बनाना सिखाए हैं, तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहें तो मैं आई बटन में लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। व्हिप्ड क्रीम से बॉर्डर बनाने के बाद हम बिल्कुल हॉट बॉइलिंग वाटर ले लेंगे 125 ग्राम्स। इसमें ऐड कर लेंगे 40 ग्राम्स strawberry jelly. इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसके ऊपर इस तरह से strawberry jelly जो है वो डाल देंगे। तो जी हमारे dessert में टोटल 11 लेयर्स जो हैं वो बन के तैयार हुई हैं। बहुत ही delicious हमारा dessert बना है। बहुत ही आसानी के साथ आप इसको अपने घर में बना के तैयार कर सकते हैं। बस आपका जो custard है वो अच्छे से चिल्ड होना चाहिए, थिक होना चाहिए। आई I mean mean, बहुत ज़्यादा भी थिक होगा तो आप उसको पाइप नहीं कर पाएंगे और बहुत ज़्यादा थिन होगा तो फिर वो सेट जो है वो jelly की लेयर को बेयर नहीं कर पाएगा और आपस में मर्ज हो जाएगा। तो जी तैयार है हमारा बहुत ही delicious सा jelly custard जिसमें बहुत सारी लेयर्स हमने दी हैं। बच्चों को अगर आप ये सर्व करेंगे तो उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। अच्छे से हम इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में चिल कर लेंगे ताकि custard अच्छे से सेट हो जाए। ये देखें कितना बेहतरीन सा हमारा custard बन के तैयार हुआ है, बहुत ही अडोरेबल लग रहा है। तो टोटल 11 लेयर्स जो हैं हमारे dessert की बन के तैयार हुई हैं। अगर आपको इस बहुत ही delicious से jelly custard की रेसिपी पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।